livestreaming के जहां पर बात आती है तो बहुत सारे लोग मुझे थैंक यू कहते हैं, बिकॉज मैंने जो है ना आप लोग के लिए बहुत ही पहले एक लाइव स्ट्रीमिंग वाला वीडियो बनाया था कि आप किस तरह से लाइव स्ट्रीमिंग कर सकते हो। दिक्कत यह है कि दोस्तों आज के डेट में ना उस मेथड को आप फॉलो करोगे ना तो भाई आप परेशान हो जाओगे, बिकॉज उसमें मैंने sound card, aux cable and पता नहीं कितने कितने वायर्स मैंने बताया जिसको कहाँ कहाँ डालना है। इसी चीज़ों में आप खुद उलझ जाओगे कि भैया करना क्या है। लेकिन 2023 आ चुका है, जितना टाइम आगे बढ़ता है ना उतना ही टेक्नोलॉजी एडवांस एंड उतना ही बेहतर सॉफ्टवेयर आते हैं जो आपको एक्चुअल में स्ट्रीमिंग चुटके में करा देंगे, ठीक है। एंड यहाँ पर वायर वायर का मचमच ही नहीं। सो, यहाँ पर आज मैं अपने चैनल पे खुल के एक बात बोल रहा हूँ कि मेरे पास एक one of the best best मतलब इतना ही बेस्ट कि आप बोलोगे मुझसे वाओ राहुल पहले क्यों नहीं बताया, बिकॉज मैंने भी अभी अभी डिस्कवर किया है। सो, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से आसानी से स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। वेल दोस्तों, इस सॉफ्टवेयर का नाम है douwan एंड मैं फटाफट आपको ना पहले डेमो पे लेके चलता हूँ एंड फर्दर मैं आपसे और भी बात करता हूँ। ऑल राइट, सो यहाँ पर हम लोग अपने छोटे से सेटअप पे आ चुके हैं। बाय द वे आपको ज्यादा आज वायर दिख नहीं रहा होगा बिकॉज इस सेटअप के लिए हमें वायर्स की इतनी जरूरत ही नहीं है। सो, देखिए जो जरूरत है खाली यूएसबी की। अब देखिए यहाँ पर आपको जो है ना ये वाला ऐप दिख रहा होगा douwan, ठीक है। इसको मैं सिंपली ओपन कर देता हूँ। एंड देखो पहली बात तो ये ऐप जो है मेरे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है, लिंक प्रोवाइडेड है, जाइए वहां से डाउनलोड कर लीजिए। बहुत ही सिंपल सी बात है। अभी देखिए यहाँ पर दोस्तों ये रहा हमारा कुछ ऐप का इंटरफेस एंड यहाँ पर देखो सबसे पहले हम लोग जो है ट्यूटोरियल देंगे। पहले तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इस एंड्रॉइड फोन को हम इसमें किस तरह से कनेक्ट कर सकते हैं। ऑब्वियसली गेम खेलेंगे तो इसका जो स्क्रीन है वो पहले कास्ट होना चाहिए ना। सो इस douwan ऐप की मदद से हमारा जो है ये कास्ट हो जाएगा। अभी देखो पहले मैं कास्ट करता हूँ, उसके लिए हमें चाहिए सिर्फ एक वायर, वो है यूएसबी। ये जो यूएसबी कनेक्टेड है यहाँ पर ये ऐप चालू है, ठीक है। तो मुझे करना कुछ नहीं है, मुझे यहाँ पर किसी भी सेटिंग में नहीं जाना है, किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन में किधर भी नहीं जाना है, बस मुझे इसको कनेक्ट इस तरह से कर देना है, ठीक है। ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा, व्यू कर देना है एंड इसको ऑटोमेटिक यहाँ पर दबाना है, एक मिनट, हाँ डाउनलोड कर देना है एंड उसके बाद हमें इसको जो है ओपन करके इंस्टॉल कर लेना है, बस, ठीक है। ये है प्रोसेस कनेक्ट करने का। अभी देखिए यहाँ पर मैंने कर दिया इसको ओपन, एग्री कर देते हैं। अब देखिए प्लग एंड प्ले का ऑप्शन आ रहा है, इसको मैं सिंपली पहले एक बार निकाल दूंगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर ये ऑप्शन आ गया। अब मैं इसको सिंपली यहाँ पर एक बार जो है जस्ट कनेक्ट कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पर ये कनेक्ट हो जाएगा। बस मुझे कुछ परमिशन यहाँ पर दे देना है, ओके, अलाउ, अलाउ, स्टार्ट। बताइए अभी आप मुझे बताइए कि ये आपको कितना टाइम लगा कनेक्ट होने में। एंड यहाँ पर देखिए लेटेंसी, देखिए यहाँ पर ना के बराबर लेटेंसी है, देखिए एकदम ना के बराबर लेटेंसी, एकदम एक्यूरेट। अब इतनी सी बात होती तो अलग बात होती है ना। आप नोटिस कीजिएगा कभी भी अगर आपको कास्ट करना होता है, डेवलपर ऑप्शन ऑन करना पड़ता है, यूएसबी डीबगिंग ऑन करना पड़ता है, पता नहीं क्या क्या ऑन करना पड़ता है, हमने कुछ भी नहीं किया। अब यही मेथड मैं आपको एप्पल में दिखाता हूँ, आप और भी शॉक्ड हो जाओगे। सो अभी हम जो है सिंपली इसको यहाँ पर डाल देते हैं, ये हो गया हमारा कनेक्ट। अब देखिए यहाँ पर तुरंत आ गया, देखिए यहाँ पर देखिए, देख सकते हो आप दोस्तों पूरा तुरंत आ गया। मैं एक मिनट क्विकली सर पासवर्ड डाल देता हूँ। सो देखिए यहाँ पर भी आप इसकी लेटेंसी देखिए, एकदम एक्यूरेट, एकदम एक्यूरेट लेटेंसी। एंड साथ ही साथ दोस्तों एक और चीज़ देखिए, ये भी मैंने अभी नोटिस किया, मेरे टीम मेंबर ने मुझे नोटिस करवाया है। जैसा आप देख सकते हो अगर live streaming, live streaming में इनकेस अगर आपका फ़ोन का जो डिस्प्ले वो लॉक्ड हो जाता है तो यहाँ पर देखिए आपको यहाँ पर बटन शो कर रहा है आपके फ़ोन पे, लेकिन वो बटन देखिए आप यहाँ पर आपको शो नहीं कर रहा है। सो, यानी कि अगर आप लाइव स्ट्रीमिंग के वक्त भी पासवर्ड डालते हो तो वो भी आपकी प्राइवेसी मेंटेन रहेगी, शो नहीं करने वाला, ठीक है। ये एक बहुत अनोखी चीज़ मुझे भी नोटिस हुई। यहाँ पर एक चीज़ नोटिस किया अपना, मैंने जस्ट कनेक्ट किया तुरंत आपका स्क्रीन कास्ट हो गया। मैंने कुछ भी एडिशनल यहाँ पर कुछ ऑन नहीं किया। खाली एक चीज़ करना पड़ता है जो आपको एवरी एप्पल में करना पड़ता है, ट्रस्ट दिस कंप्यूटर या ट्रस्ट दिस पीसी, ये आपको सारे सब में करना पड़ता है। कोई भी नया एप्पल को किसी विंडोज में कनेक्ट करोगे तो ये एक ऑप्शन पॉपअप होकर आता है, ठीक है। बस इतना ही, बाकी कुछ नहीं। प्लग करो, प्ले करो। बाकी आप चाहो तो इसको वायरलेसली भी कर सकते हो, बट एक चीज़ है वायरलेसली में मैं थोड़ा सा आपको बोल दूं, थोड़ा सा डीले सा फील होता है। मैं आपको फिर भी एक छोटा सा डेमो दिखा देता हूँ। सो वायरलेसली कनेक्ट करने के लिए बहुत सिंपल है, douwan पे जाना है आपको। यहाँ पर सिंपली ऊपर आपको वायरलेस का ऑप्शन दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर टच कर देना है, स्टार्ट कर देना है। ये आपका हो गया वायरलेसली। बट इसमें है कि थोड़ा सा आपको डीले सा फील होगा। देखिए, ये देखिए, अगर आपको नोटिस हो रहा होगा थोड़ा डीले सा यहाँ पर आपको फील हो रहा होगा। सो, इसलिए बेस्ट रिकमेंडेड है कि आप विद दी वायर ही करो तो काफ़ी ज़्यादा एक्यूरेट मेंटेन रहेगी। चलिए अभी सबसे पहले हम लोग ओबीएस में जाने से पहले हमारे फ़ोन को कनेक्ट कर लेते हैं। अभी आपके ऊपर आप कौन सा कनेक्ट कर रहे हो, मैं फिलहाल एंड्रॉइड कनेक्ट कर रहा हूँ आईक्यू नियो सेवन को। देखिए ओबीएस के थ्रू आप अपने ट्विच, फेसबुक, यूट्यूब सब जगह स्ट्रीम कर सकते हो, आप सभी को पता होगा, राइट। तो देखिए यहाँ पर मैंने सबसे पहले यहाँ पर जस्ट सिंपली मैंने इसको कनेक्ट किया, ठीक है, ऑटोमेटिक खुल गया। मैंने सिर्फ स्टार्ट नाउ पे दबाया, यहाँ पर मेरा कास्ट हो गया, राइट। अभी देखिए यहाँ पर से मैं BGMI को स्टार्ट कर देता हूँ सिर्फ, क्योंकि अपना फेवरेट गेम है भैया। सो देखिए ये अपना हो गया। इसको मैं चाहता हूँ कि आप फुल स्क्रीन कर लीजिए, ये फुल स्क्रीन हो गया। बाय द वे एक और चीज़, एकदम हाई क्वालिटी, जो आपकी स्क्रीन का क्वालिटी है ना वही वही मिरर होगा यहाँ पर, समझ रहे हो, एकदम हाई क्वालिटी। सो यहाँ से अभी हम लोग चले जाते हैं हमारे ओबीएस में, राइट। सो ये हमारा ओबीएस ऑन हो गया है। अभी हमें करना क्या है, यहाँ पर जाना है, ऐड कर लेना है। मैं जाता हूँ विंडोज़ कैप्चर में एंड यहाँ पर लिख देता हूँ BGMI, ये मैंने कर दिया ओके, ठीक है। अब यहाँ से मैं देखो नाम आ रहा है अपना आईक्यू नियो सेवन, ठीक है। तो मैंने सिंपली यहाँ पर क्लिक कर दिया एंड ये हमने ओके कर दिया। अब हमारा जो है आ चुका है। अब देखिए यहाँ पर मेरा ये पूरा प्लेस दिख रहा है। मैं थोड़ा सा यहाँ पर ऑल्ट दबा के इसको मैं क्रॉप कर देता हूँ। ये मैंने थोड़ा सा इतना इसको क्रॉप कर दिया एंड वहाँ से भी मैं ऑल्ट दबा के यहाँ से मैं इसको इतना जो है क्रॉप कर देता हूँ, राइट। अभी दोस्तों अगर आप चाहो तो देखो मैं अभी इसको इमेज को थोड़ा ऊपर ले लेता हूँ। अभी आपको देखो यहाँ पर आप बैनर लगा सकते हो, अपने चैनल का लोगो हो गया या कुछ भी अपने चैनल का नाम, देखिए आप, आप टेम टेम्पलेट्स आते हैं, आप यहाँ पर अटैच कर सकते हो, ठीक है। गूगल पे, फ़ोन पे डाल सकते हो, it's up, it's up to you. मैं यहाँ पर आपको उतना डेमो नहीं दूंगा, राइट। अभी देखिए यहाँ पर एक और बहुत ही कमाल की चीज़, फोन का जो जैसे फॉर एग्जाम्पल अभी ये फोन पे अपन BGMI खेल रहे हैं, राइट। तो इसका साउंड अगर आपने हेडफोन पहना तो सारा का सारा साउंड वहाँ पहुँच गया कानों में। अभी इसको मैं ओबीएस में भेजूंगा कैसे? अभी यहाँ पर दिक्कत क्या आ जाती है कि अगर मैंने साउंड पहन मतलब हेडफोन पहन लिया तो इस फ़ोन के स्पीकर से तो आवाज़ आएगा नहीं, तो मैं क्या करूँ, राइट। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको सिंपली चले जाना है, इधर देखिए। सो देखिए यहाँ पर हमें यहाँ जाना है, ऐड करना है, एंड यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन ऑडियो कैप्चर पे चले जाना है। यस, एंड यहाँ पर दोस्तों आप कुछ भी नाम डाल सकते हो। मैं यहाँ पर BGMI sound लिख देता हूँ, एक सेकेंड। सो यहाँ पर हमें जो है, यहाँ पर हमें सिलेक्ट कर लेना है। ये देखिए यहाँ पर हमें जो है आईकू नियो सेवन वाला जो दिख रहा है विंडो कैप्चर आईकू नियो सेवन, इसको सिलेक्ट करके ओके दबा देना है भाई साहब। अब क्या हो रहा है, आपका BGMI का साउंड वहां पहुंच रहा है, ये देखिए। तो दोस्तों अभी यहाँ पर आपने सारा सेटअप कर लिया। अब सिंपली आप यहाँ पर जाओ एंड यहाँ पर सिंपली जो है आपको स्टार्ट स्ट्रीमिंग पे क्लिक कर देना है एंड आपका काम हो गया। अब या फिर आपको नहीं पता कि हमें स्ट्रीमिंग कैसे सेटअप करनी है, तो आप सेटिंग में जाके यहाँ पर स्ट्रीमिंग पे जाके ऊपर की तरफ देखो आपको ऑप्शन मिल जाता है ट्विच, यूट्यूब, फेसबुक। यहाँ से आप सिंपली सिलेक्ट करके स्ट्रीम की एंड ये सब डाल के आप कर सकते हो। अगर आपको नहीं पता तो आप डिटेल में आप यूट्यूब में भी चेक कर सकते हो किस तरह से हमें जो है स्ट्रीम करना है ओबीएस। अब दोस्तों यहाँ पर अपार्ट फ्रॉम स्ट्रीमिंग अगर आप चाहते हो कि आप हाई क्वालिटी में अपने गेम प्ले को रिकॉर्ड करो तो भी पॉसिबल है। इधर आइए, अब देखिए ऊपर की तरफ यहाँ पर आपको एक छोटा सा बॉक्स दिख रहा होगा, ठीक है। इस पर मैंने जैसे दबा दिया, ये हमारा रिकॉर्डिंग जो है स्टार्ट हो गया है। अब आप यहाँ पर जो भी गेम प्ले करोगे आपका सिंपली जो है यहाँ पर रिकॉर्ड होगा। अब एक और खासियत है, ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यानी कि देखिए यहाँ पर आपको एक छोटा सा FPS दिख रहा होगा, राइट। अगर आप इसको क्लिक कर देते हो ना तो यहाँ पर आपको लिटरली आपका FPS भी शो करेगा कि आप कितना FPS आपको मिल रहा है यहाँ पर। आपने कभी भी ये किसी भी कास्टिंग वाले सॉफ्टवेयर पे देखा है? मैं फर्स्ट टाइम देख रहा हूँ कि आपको सॉफ्टवेयर पे डिफॉल्ट FPS मीटर भी मिल जाता है, यानी आप BGMI खेल रहे हो अपने फ़ोन में कितना FPS मिल रहा है वो भी आपको रियल टाइम पे पता चल जाएगा। यहाँ पर आपको ना मल्टीपल, यहाँ पर ऑप्शन लिख रहा होगा मल्टीपल डिवाइस सेंटर, ठीक है। ये मल्टीपल डिवाइस सेंटर आपको दिख रहा होगा, राइट। अब यहाँ पर बेसिकली मैं क्लिक करता हूँ ना तो यहाँ पर आपको एक साथ आप इतने सारे स्क्रीन को जो है अटैच कर सकते हो। चलिए अभी मैं आपको जो है मेरा दूसरा डिवाइस कनेक्ट करके दिखाता हूँ। तो देखिए ये मैंने ऑन किया, मैं ऊपर वायरलेसली पे क्लिक किया, यहाँ पर मैंने इसमें सिंपली दबा के स्टार्ट नाउ दबा दिया। देखिए यहाँ मेरा दूसरा कनेक्ट हो चुका है, ठीक है, ये आप देख सकते हो, ठीक है, हो गया कनेक्ट। अब मैं इसको पता है क्या यूज़ करूँगा, एज अ वेब कैम समझ लो इस डिवाइस को मैं वेब कैम यूज़ करूँगा। अरे भाई मेरा शक्ल भी तो दिखना चाहिए कि नहीं ओबीएस में या स्ट्रीमिंग पे। सो मैंने यहाँ पर सिंपली समझ लो इसको एक बार मैंने दबाया। अब देखिए यहाँ पर अपना मेन ऑप्शन आ गया। अब ये जो ऊपर वाला ऑप्शन दिख रहा होगा आपको छोटा सा माइक के बाजू में, ठीक है, तो यहाँ पर मैंने इसको सिंपली सिलेक्ट किया एंड यहाँ पर मैंने वेब ये douwan कैमरा फाइव पे सेट कर दिया, राइट। अब ये हो गया मेरा कैमरा, ठीक है। अब मैंने सिंपली यहाँ पर कैमरा ऐप को ओपन कर लिया है। अब मैं यहाँ पर देखो समझ लो ये मैंने अपना गेम यहाँ पर डाल दिया। अब देखिए मैं ओबीएस में फिर से जाऊँगा ना, यहाँ मैं दबाता हूँ ऐड, ठीक है। अब यहाँ पर हमने जो है सिलेक्ट कर देना है हमारा वीडियो कैप्चर डिवाइस मैंने सिलेक्ट कर दिया, यहाँ पर मैंने दबा दिया ओके। अब देखिए यहाँ पर याद करिए आप, हमने यहाँ पर सिलेक्ट किया था douwan फाइव प्रीवियसली, मैंने सिलेक्ट कर दिया। देख सकते हो मेरा फ़ोन जो है यहाँ पर लिटरली एक कैमकॉर्डर बन चुका है, राइट। मैंने दबा दिया ओके। अभी देखिए आप इसको छोटा कर सकते हो, मैं पहले इसको थोड़ा छोटा कर देता हूँ, एक मिनट। कहीं पर हमने अटैच कर दिया, आप भी मतलब इस तरह से अटैच कर सकते हो। देखिए यहाँ पर मेरा कैमरा अटैच हो चुका है, मतलब अगर आपके पास ट्राइपॉड हो तो और आसान होगा। मैं फिलहाल डेमो के लिए आपको दे रहा हूँ। तो मेरा भी ये फ़ोन जो है मेरा वेबकैम बन गया, फ़ोन का ये एकदम हाईएस्ट हाई क्वालिटी जो है यहाँ पर वेबकैम मैं यूज़ कर रहा हूँ। अभी देखिए यहाँ पर इसको आप और भी तरीके से यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ ज़रा सा, ये तो हमने एक, एक को यूज़ कर लिया एज अ वेबकैम की तरह। अब देखिए यहाँ पर मल्टीपल जो ये कनेक्ट करने का ऑप्शन है, बराबर ये। अभी यहाँ पर अगर समझ लो आपने, आप ब्रॉडकास्ट कर रहे हो, दो बंदे को बिठाए हो, दो कैमरा अटैच किए हो, ठीक है, दो स्मार्टफोन अटैच किए हो, तो दोनों स्मार्टफोन को आप यहाँ पर अलग अलग स्क्रीन पर अटैच कर सकते हो। ओबीएस में स्प्लिट स्क्रीन करके एक एक करके आप पूरा जो है यहाँ पर ब्रॉडकास्ट भी कर सकते हो। या फिर आप टीडीएम खेलना चाहते हो, साइड बाय साइड गेम खेल रहे हो, दो बंदे मिलके गेम खेल रहे हो BGMI में, राइट, तो दो वेबकैम लगाना चाहते हो राइट में लेफ्ट में, तो भी पॉसिबल है। ये ट्यूटोरियल से आपको समझ में आ गया रहेगा कि सच में 2023 में चीजें कितनी आसान होती जा रही है एंड इस ऐप से आप अब स्ट्रीमिंग को भी कितना ईजिली कर सकते हो, है ना। अभी देखो यहाँ पर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता था ना कि गेम के साउंड को पहुंचाने के लिए भी बहुत कुछ करना पड़ता था, लेकिन अब उसकी भी जरूरत नहीं है। इस ऐप में ही आप सिंपली गेम के साउंड को ही पहुंचा सक-, पहुंचा सकते हो without any additional wires. And साथ ही साथ दोस्तों इसमें मैंने पहले आपको दिखाया था शायद इसमें कनेक्ट करते वक्त मल्टीपल स्क्रीन पर सिर्फ 11 ऑप्शन आ रहा था, नहीं 52 ऑप्शन शो कर रहा है अभी मेरी तरफ मेरे स्क्रीन पे। यानी कि सोच के देखिए पूरे एरिया को आप सीसीटीवी फुटेज से भर सकते हो एंड सारा कंट्रोल आप अपने लैपटॉप पे देख सकते हो। तीसरा दोस्तों यहाँ पर इसका वीडियो रिकॉर्डिंग क्वालिटी भी बहुत बढ़िया है, यानी कि अगर आप गेम प्ले को रिकॉर्ड भी करना चाहते हो एकदम हाई रेजोल्यूशन में तो भी पॉसिबल है। एंड चौथा, अलग से कोई भी FPS मीटर की जरूरत नहीं, आप जो भी स्ट्रीम करने वाले हो अपने फोन पे, ठीक है, उसको भी, उसका भी आप डायरेक्टली FPS भी निकाल सकते हो। यानी BGMI खेल रहे हो तो उसका FPS भी आप निकाल सकते हो, पता चलेगा कि आपको फोन का परफॉर्मेंस कैसा मिल रहा है। कौन देता है भाई ऐसा, मैंने आज तक नहीं देखा। ये मेरे लिए एक बहुत ही रेवोल्यूशनरी चेंज है 2023 में one of the best software जो मैंने अब तक यूज किए। सो आईफोन से स्ट्रीम करना चाहते हो और अब तक कोई परफेक्ट सोल्यूशन नहीं मिल रहा था तो 14 प्रो मैक्स से आप अब से स्ट्रीम कर सकते हो इसी douwan ऐप में। एंड सच बताऊं आईफोन 14 प्रो से जब मैंने भी स्ट्रीमिंग ट्राई किया था ना, बहुत ही बढ़िया चल रहा था। सो रिकमेंडेड है कि आईफोन 14 या फिर कोई भी एप्पल का प्रोडक्ट बहुत ही मस्त सूटेबल रहेगा हाई क्वालिटी स्ट्रीमिंग के लिए। बाय द वे 14 प्रो को परचेस करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको व्यू प्रोडक्ट दिख रहा होगा, राइट, यहाँ से भी परचेस कर सकते हो। एंड और भी जो आईकू के मैंने डिवाइस डाल के रखे ना लिस्टेड, जो स्ट्रीमिंग के लिए बेस्ट होने वाला है, वो सबका लिस्ट यहाँ पर है, चेकआउट कर लेना इसी यूट्यूब के फीचर्स के थ्रू। सो douwan को मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया गया है। बाय द वे मैक हो या फिर अपना विंडोज हो, दोनों में ही सपोर्ट करता है, दोनों में डाउनलोड कर सकते हो, दोनों में ही स्ट्रीम कर सकते हो, दोनों के मजे ले सकते हो। फटाफट जाओ डाउनलोड करो। एंड आपको वीडियो कैसा लगा वो भी बताना। मिलता है अगले वीडियो में, टेक केयर, ध्यान रखिएगा, बाय बाय।